आप एक ब्लैक स्क्रीन पर इस बातचीत को देख रहे होंगे। वो टीवी की हो सकती है, मोबाइल फ़ोन की हो सकती है या लैपटॉप की हो सकती है। एक स्क्रीन पर इस बातचीत को रिकॉर्ड किया जा रहा है। मैं यहाँ बैठकर इसे बोल पा रहा हूँ। हम तीनों के बीच एक समानता है। वो समानता ये कि हमें एक सुरक्षा का भाव है। भाव इस बात का है कि हम और आप जो ये बातचीत करेंगे उसे तसल्ली से देख पाएंगे या सुन पाएंगे, अपने काम कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि कई लोग, कई नौजवान, कई जाबाज है जिन्होंने अपनी जान की बाजी लगा रखी है ताकि हमारी और आपकी आज़ादी यूं ही सुरक्षित रहे। और ऐसी ही जाबाज की, जाबाजी की कहानियाँ होंगी आज Balidan में। Balidan किताब का टाइटल जिसमें है Para Special Forces की कहानियाँ। इसकी लेखिका Swapnil Pandey आज हमारे साथ इस बातचीत मौजूद हैं। उन्होंने चार किताबें लिखी हैं, कॉलमनिस्ट हैं। इस किताब पर और उस पिछली किताब पर भी वेब सीरीज़ बनने जा रही है। वो आज हमें Para Special Forces की कहानियों के बारे में हम जानेंगे, कुछ प्रेम की, कुछ शौर्यगाथाओं की। Para Special Forces के जो हमारे जाबाज या हमारे जो नौजवान अपनी ड्यूटीज़ पर रहते हैं, उनके बाद उनके परिवारों का क्या हाल होता है, परिवार उस तरह किस तरह सर्वाइव करते हैं, या ऑपरेशन हम randori behak की बात करेंगे जिसमें कोविड के बिल्कुल आहट के बीच में पॉइंट ब्लैंक पर जो आतंकवादियों और हमारे Special Forces के बीच में जो टसल है उसकी हम बात करेंगे। इस सबको हम जानेंगे। नमस्ते, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं The Lallantop का किताबों से जुड़ा साप्ताहिक कार्यक्रम Kitabwala। इसमें हमारी ऑथर हमारे साथ हैं, आज हम उनसे इस पर बातचीत करेंगे। स्वागत है।
नमस्कार Deepak ji, thank you for inviting me.
सबसे पहले तो बेसिक सवाल हमारे दर्शकों के लिए, मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए भी, कि Para Special Forces क्या है, क्योंकि गूगल पर एक बहुत एनिग्मा है, लोगों में बहुत जुगुप्सा है जानने की कि आर्मी के बारे में ये पता पड़ जाए तो उन्हें वो, आ, कई कई बार कुछ फुटकर इन्फॉर्मेशन मिल पाती है, वो कई बार ऑथेंटिक नहीं होती। आपने चूंकि बहुत ऑथेंटिक किताब लिखी है तो Para Special Forces के बारे में थोड़ा बेसिकली हमारे दर्शकों को समझाएं।
देखिए, क्योंकि मैं Lallantop में आई हूँ, Kitabwala आपका शो है, तो, अ, मैं बहुत ही सरल शब्दों में इसको डिस्क्राइब करूँगी। किताब में तो काफ़ी बातें लिख रखी हैं। Para Special Forces, Indian Para Special Forces को आप इस देश की सबसे खतरनाक, घातक फोर्सेस, अ, जो हैं उनमें से, अ, एक कह सकते हैं, अ, या आप कह सकते हैं कि Para Special Forces इस देश की सबसे घातक और ख़तरनाक फोर्सेस हैं। पूरी दुनिया के अलग-अलग देशों में उनकी अपनी Special Forces होती हैं। वैसे ही जो इंडिया की, इंडियन आर्मी की जो Special Forces है उनको इंडियन Para Special Forces कहते हैं। और ये बहुत ही घातक और ख़तरनाक फोर्सेस हैं। स्मॉलर मिलिट्री यूनिट्स होती हैं बेसिकली, जिनको स्पेशल और अनकन्वेंशनल वॉरफेयर के लिए, जैसे surgical strike हुई थी ना, क्रॉस बॉर्डर ऑपरेशन था जिसमें आप इन्फेंट्री फोर्सेस नहीं भेज सकते हैं, तो वहाँ पे हमने Special Forces भेजी थी। तो ये वही मिलिट्री यूनिट्स है जिनकी मैं कहानियाँ लेके आई हूँ। स्पेशल रिकॉनेसेंस होते हैं, फॉरेन कंट्रीज़ पे, आ, कुछ उनका इंटरनल मैटर है तो ये उसको भी फैसिलिटेट करते हैं। स्पेसिफिक टारगेट्स पे अटैक करना होता है। और इनकी जो इक्विपमेंट होती है, बेस्ट इक्विपमेंट लेस्ड जो एक फोर्सेस हैं हमारे पास, वो Special Forces हैं।
खतरनाक, घातक, लीथल और कमाल के ऑपरेटिव्स हैं ये।
अच्छा, इसमें आपने छह कहानियों को इसमें जोड़ा है और ये छह कहानियाँ ऐसा ही नहीं है कि एक ही थीम पर हैं या उसी तरह की शौर्य की हैं। इसमें प्रेम है, इसमें आपको आश्चर्य होगा, जिसमें एक पहली कहानी से शुरू करना चाहता हूँ, 21 Para Special Forces के colonel santosh यशवंत महादिक की कहानी। हमें ये तो समझ आता है कि हमारे कुछ नौजवान हैं या हमारे कुछ सैनिक हैं जो सीमा पर हैं, लेकिन उनके परिवार के बारे में बहुत कम सूचना होती है। परिवार अगर आता ही है तो तब जब वो वीरगति को प्राप्त हो जाते हैं और सरकार और अफसर लोग अपनी मिट्टी के लिए वहाँ पहुँचते हैं और उसके बाद वो अपनी चांदी चमकाने के लिए उसमें कई दावे होते हैं कि इतनी हम स्कॉलरशिप देंगे, इतना कुछ करेंगे। कर्नल संतो-, संतोष यशवंत महादिक की कहानी बहुत इंस्पायर कर सकती है हमारी जनरेशन को। मैं चाहता हूँ कि हमारी जेनजी जनरेशन को आप उनकी कहानी बताएं कि कैसे उनकी पत्नी अपने बच्चों को छोड़कर उनको तब जब वो अपने पति को वीरगति, उनके पति वीरगति को प्राप्त कर चुके हैं, तो वो कहानी थोड़ा बताएं।
देखिए, एक्चुअली, अ, इसी मिथ को मैं अपनी किताबों के थ्रू, अपने काम के थ्रू तोड़ना चाहती हूँ, because, अ, भारतीय सेना का बहुत क्रेज़ है देश में, देश की जनता बहुत रिस्पेक्ट करती है। और जैसा आपने कहा, जो बिल्कुल ठीक कहा कि जब वीर गति को प्राप्त होते हैं तो एंड में बस कैमरे में वो एक रोती हुई सूरत दिखाई देती है किसी आर्मी वाइफ की जिसका पति चला गया, जिसने देश के लिए अपनी कुर्बानी दे दी। देश के लिए जान से बड़ी कुर्बानी नहीं होती है ना, सुप्रीम सैक्रिफाइस से बड़ी कुर्बानी आप क्या ही दे सकते हैं किसी के लिए। तो इसको वीर गति को जब प्राप्त होते हैं तो एक रोती हुई सी सूरत दिख जाती है कैमरे पे और लोगों को लगता है बस यही है उस फौजी की बीवी है और बस इतना ही है उसका अस्तित्व। बट मैं क्योंकि खुद, खुद एक फौजी की वाइफ हूँ तो अपनी ही दुनिया के बारे में लिख रही हूँ, अपने ही लोगों के बारे में लिख रही हूँ। सो मेरे पास, आ, वो एक एक्सेस है, एक अंडरस्टैंडिंग है कि मैं ये कहानियाँ बिल्कुल एक्सक्लूसिव जो कहानियाँ हैं दुनिया के सामने लेके आ रही हूँ, तो एक अवेयरनेस भी आ रही है। जैसे मेरी जो थर्ड बुक है फोर्स बिहाइंड द फोर्सेस, वो एक्सक्लूसिवली आर्मी वाइफ्स के ऊपर ही है, वीर नारियों के ऊपर है। तो यही मिथ तोड़, तोड़ने की कोशिश कर रही हूँ कि सिर्फ एक रोती हुई सूरत ही एक आर्मी वाइफ की पहचान नहीं होती है दुनिया में, बल्कि वो बहुत ही सशक्त एम्पावर्ड विमन होती हैं। क्योंकि देखिए, शेर से शादी सिर्फ शेरनी ही कर सकती है। तो अगर आपको लगता है कि भारतीय सैनिक लोहे से बने हुए हैं, इस देश के सबसे शूरवीर नौजवान कौन है, सबसे शूरवीर यंगस्टर्स कौन है, आपके सैनिक ही है, है ना। वो एपिटमाइज करते हैं, आ, शौर्य, शौर्य को और मैनलीनेस को भी कहते हैं ना, काफ़ी यंगस्टर्स उनसे इंस्पायर होते हैं कि यार अगर बनना है तो भारतीय सैनिकों जैसा बनो।
रिस्किंग लाइफ एवरी डे।
तो आप विश्वास रखिए कि जो, जो औरतें उनके साथ रिलेशनशिप में हैं या उनसे, आ, श-, आ, शादी कर रही हैं, वो औरतें भी शेरनियों से कम नहीं होती हैं। उनका जिगरा भी स्टील का ही होता है, बिकॉज, आ, इनफैक्ट मैं और मेरी किताबें यही बताती है दुनिया को कि सैनिक से भी ज़्यादा फोर्स बिहाइंड द फोर्सेस, जो फोर्सेस के पीछे की जो फोर्स है ना, जो उनको ड्राइव कर रही है कुछ करने के लिए और बॉर्डर पे खड़े हैं दुश्मन के सामने बिल्कुल सीना तान के, वो उनके पीछे का जो फैमिली सपोर्ट है वो उससे आता है। उस औरत का जो सीना होता है ना, एक सिपाही से ज़्यादा बड़ा मजबूत होता है। क्यों? क्योंकि उसके पास वो उस स्थिति के लिए भी तैयार है कि जब मेरा पति तिरंगे में रैप होके आएगा तो उस तिरंगे का वजन उठाने के लिए काबिलियत भी उसी औरत के हाथ में होती है, वो आर्मी वाइफ कहलाती है। सो, वैसी एक कहानी colonel santosh mahadik की आ, का मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ उनकी कहानी लिखने का। सो, अगर आप उस कहानी के ताने बाने देखेंगे, colonel santosh mahadik महाराष्ट्र में बहुत बड़ा नाम है। सतारा डिस्ट्रिक्ट के थे, बचपन से छत्रपति शिवाजी महाराज से प्रेरित थे और इतने प्रेरित थे कि बेटे का नाम भी स्वराज रखा। आप सोचिए क्या पैशन होता है ना, ऐसे ही पैशनी जुनूनी बंदे Special Forces ज्वाइन करने का दमखम रखते हैं। बहुत बड़े बड़े ऑपरेशन किए, कॉम्बैट अंडर वाटर डाइवर थे, काफ़ी जाने बचाई, काफ़ी वेपन्स रिकवर किए, काफ़ी डेड बॉडीज़ को एक रिस्पेक्टेबल जो फ्यूनरल होता है उनके परिवार वालों को, मतलब ज़िंदगी कारगिल वॉर भी लड़ा और वहीं से शुरुआत करी थी। तो बहुत ही रोमांचक कहानी है colonel santosh mahadik की, बिल्कुल पैशनेट, आप एक बिल्कुल एपिटमाइज करता है एक शूरवीर, एक योद्धा को, जो जेंजी को जो मैं देने की कोशिश कर रही हूँ। बहुत ही आ, मतलब कमाल की पर्सनैलिटी। और उनकी उनकी जैसे आप जो चर्चा कर रहे थे, उनकी जो वाइफ स्वाति महाडिक, उनके साथ भी बहुत प्यारी सी छोटी सी लव स्टोरी भी मेंशन करी है मैंने। पर आप देखिए कि उस औरत को भी देखिए, वो इतनी शेल्टर्ड रहती है, इतनी प्यारी सी खूबसूरत सी ज़िंदगी होती है, दो प्यारे बच्चे होते हैं, बट जब पति जाता है, और पति भी बहुत ऐसे नहीं, मतलब ही ही achieves this honour of dying with a bullet in his heart, you know, गोलियों से वो लीड कर रहे थे, छलनी हुआ शरीर, और कमांडिंग ऑफिसर थे, as a CEO of the unit he was leading from the front, as an officer he was leading from the front, और सीने में गोली खा के गए हैं वो।
छलनी हुआ शरीर,
ऐसी ऐसी जो वीर गति होती है सैनिकों का सपना होती है, है ना, देश के लिए जान देने का दमखम रखते हैं, तो ये एक सपना, तो वो गए भी तो ऐसे जोशीले तरीके से गए जिस तरह से यूनिफॉर्म पहनी।
कि लड़ाई लड़ते हुए।
पर जो दूसरी कहानी का जो पहलू मैं लेकर के आई हूँ दुनिया के सामने, क्योंकि Special Forces के बारे में आप सही कह रहे हैं, बहुत कुछ पता है, बट उनके परिवार क्या होते हैं, कौन लोग हैं जो इन लोगों को ताकत देते हैं, नहीं पता है। तो अब उसी पहलू की बात है जब हम बात करते हैं कैप्टन स्वाति महाडिक की। आप इमेजिन करिए कि पति देश के लिए चला जाता है और इतने बहादुरी के अंदाज से चला जाता है, बहुत सारा प्राइड है, बट ऐसे इंसान को खोने का दुख भी आप बर्दाश्त नहीं कर सकते ना। किसी औरत की ज़िंदगी से उसका पति चला जाए, ऐसे भी आप सोचिए क्या बचता होगा ना, मोराल तो टूट जाता होगा अपने बिलवड को खोने के बाद, किसी के लिए भी। किसी के घर में डेथ हो जाए, मृत्यु हो जाए, उस घर का क्या माहौल होता है। उस माहौल में इस औरत को देखिए, इन आर्मी वाइफ्स को देखिए कि पति गया है, उसके बाद उनके मन में इतनी श्रद्धा है, इतना प्यार और विश्वास है अपने पति के लिए कि कहती हैं कि भाई यूनिफॉर्म्ड सोल्जर रहा है, उसकी लेगेसी मैं आगे लेके जाऊंगी। उनको ज़रूरत नहीं है, हाईली क्वालिफाइड हैं ये औरतें, बट उस माहौल में अपने दो बच्चों को छोड़ के जाना जब पति गया है, उस माहौल में दो बच्चों को छोड़ के अकेडमी की ट्रेनिंग लेना, और आर्मी की ट्रेनिंग आसान नहीं होती है।
वो लिगेसी आगे बढ़ाते हुए
सिर्फ उस लेगेसी, उस नाम की ज़िद के लिए वो यूनिफॉर्म पहनना, वो कुछ भी कर सकती हैं, हाईली क्वालिफाइड हैं, उनको बाकी कुछ और पेशा चुन सकती है, और पैसों की प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि सरकार जो आर्मी है बहुत ध्यान रखती है, इसमें कोई वो नहीं है।
कोई और पेशा चुन सकती थी जो कंपेरेटिवली आसान होता।
बट सिर्फ लेगेसी, उस नाम को आगे बढ़ाने की ज़िद कि जब जिस समय पति गया है उस समय आप सोचते हो कि नहीं मैं ये ट्रेनिंग करूंगी, यूनिफॉर्म पहनूंगी, जिस यूनिफॉर्म में मेरा पति गया है, अपने बच्चों को छोड़ना कितनी हिम्मत होती होगी और कितनी एम्पावर्ड औरतें हैं। हम फेमिनिज्म की बातें करते हैं, एम्पावरमेंट की बातें करते हैं, ये होती है एम्पावरमेंट, ये होती है फेमिनिज्म। सो यही कहानी है।
ये भी एक रूप है उसका।
हाँ, ये यही एक रूप है मुझे लगता है।
अच्छा, ये बेस्ट रहा जी।
<laughs>
एक सवाल इसमें था, जब आप अभी आपसे बातचीत kitabwala से पहले चर्चा हो रही थी कि 26 बरस की शादी में Brigadier Saurabh Singh shekhawat अपनी पत्नी के साथ महज 2 या 3 बरस गुजार पाए। 3 बार उन्होंने माउंट एवरेस्ट को फतेह किया। शायद विश्व की कोई चोटी ही नहीं बची हो जहां पर उन्होंने अपनी, अपने कदम ना रखे हों। रशिया, अमेरिका जैसी कई कंट्रीज़ जो एक सर्टिफिकेट देती हैं पैरा ट्रूपिंग का, उसका उनके पास सर्टिफिकेट है। इस कहानी को थोड़ा तफसील से बताइए ma'am. Brigadier Saurabh Singh Shekhawat, the man, the myth, the legend.
हाँ, वाकई Brigadier Saurabh Singh shekhawat, उनकी टाइटल ही नाम ही लिख दिया है मैंने, the man the the myth the legend. उसका कारण ये है कि पहली बात तो ये कि Brigadier Saurabh Singh shekhawat इस देश की बहुत बड़ी पर्सनैलिटी हैं, बहुत बड़ा नाम है, मतलब लाखों युवा उनको मैडली पैशनेटली फॉलो करते हैं। एक डेविड गॉगिन्स हैं यूएसए के, तो मुझे लगता है कि जो Brigadier Saurabh Singh shekhawat हैं वो इंडिया के डेविड गॉगिन्स हैं, because उन, उनकी उनकी पर्सनैलिटी की, उनकी सोल्जरिंग के बहुत सारे एस्पेक्ट हैं।
US के। हम्म,
अभी तक दुनिया बस यही जानती है कि वो सिर्फ एक सोल्जर हैं या Para Special Forces के बहुत ही लेजेंडरी नाम है। उनका स्टेटस मैं इस चीज़ से आपको बताती हूँ कि युवाओं की तो बात है ही, जब मैं Special Forces यूनिट्स में जाती थी ना उनकी कहानी करने के बाद कि मैं और बताती थी कि मैं उनकी कहानी भी कर रही हूँ, तो वो ऐसे कहते थे कि मैम जब आप उनकी कहानी कर रही हैं तो आपको हमारी कहानी करने की क्या ज़रूरत है, आप तो उन पर ही एक पूरी किताब लिख सकती हैं।
कि हो तो गया पूरा।
तो ये उनका स्टेटस है कि Special Forces के जो यंगस्टर्स हैं, ऑपरेटिव्स हैं, वो भी उनसे इंस्पायर होते हैं। इसका कारण सिर्फ ये नहीं है कि देश को उन्होंने बहुत ही डिवोशन के साथ अपनी आ, सेवाएं दी हैं, बहुत बड़े बड़े जैसे ऑपरेशन लोकटक विजय जैसे जो मीडिया में आ गई हैं, वैसे ऑपरेशंस कैरी आउट किए हैं और बहुत ही डेयर डेविल अंदाज से करा है या बहुत ही डिवोशन के साथ सेवाएं दी हैं, बट उसका कारण ये है कि मुझे लगता है, और ये दुनिया अभी तक नोटिस ही नहीं कर पाई है, कि वो सिर्फ एक सोल्जर नहीं है, वो भारत के जो सबसे बेहतरीन स्पोर्ट्स पर्सन्स हैं या जो पर्सनैलिटीज़ अभी हमारे पास हैं उनमें से एक हैं। क्यों? उसका कारण मैं आपको बताती हूँ कि अभी तक by the time he is fifty two, अभी तक उन्होंने तेईस mountain peaks all across the world summit कर लिए हैं। उसमें माउंट एवरेस्ट उन्होंने तीन बार समिट किया है और आ, बहुत बड़े बड़े जैसे माउंट किलिमंजारो है जो अफ्रीका का बड़ा पीक है, मुझे नाम भी याद नहीं है, सारे ऑलमोस्ट कर रखे हैं। और उसमें से दो पीक्स उन्होंने अभी इन हिज फिफ्टीज़ किया है। एक ब्रिगेडियर रैंक के ऑफिसर हैं, पचास साल में उन्होंने छः हज़ार मीटर सात हज़ार मीटर में जुनून, पैशन, डिसिप्लिन है।
बस जुनून है, पैशन है,
और कुछ पर्सनैलिटी जैसे सचिन तेंदुलकर हैं, वो क्यों खास हैं, तो हम ये नहीं डिस्क्राइब कर सकते कि ब्रिगेडियर शेखावत क्यों खास हैं, बट ऐसी पर्सनैलिटीज़ को देख के जनरेशन्स को इंस्पिरेशन मिलती है। दूसरी अगर हम बात करें माउंटेनियर्स, मुझे नहीं पता, जब मैं बुक के लिए रिसर्च कर रही थी मेरे पास डेटा नहीं है कंपेयर करने को, बट मुझे लगता है कि इस देश में भी बहुत कम लोग होंगे जिन्होंने 22 या तेईस पीक इन्होंने अभी तक कर लिया है कवर, तो तेईस पीक समिट कर लिया होगा। तो इस देश के जो सबसे बेहतरीन माउंटेनियर्स हैं उसमें से एक ये हैं। अब हम बात करें पैराट्रूपिंग की, जिसको सरल भाषा में और पब्लिक में स्काई डाइविंग कहते हैं, सैनिकों के टर्म में जब क्योंकि कॉम्बैट इन्वॉल्व होता है पैराट्रूपिंग कहते हैं। पैराट्रूपिंग की वर्ल्ड में, स्काई डाइविंग के वर्ल्ड में उनके पास ऐसा कुछ भी नहीं है जो रेटिंग उनके पास नहीं हो। दुनिया उस पर एक ऑर्गेनाइजेशन होती है, हर एक रेटिंग, वो टैंडम मास्टर इंस्ट्रक्टर हैं, वो एसिलरेटेड फ्री फॉल इंस्ट्रक्टर हैं, एग्जामिनर हैं, पंद्रह सौ के आसपास उन्होंने जंप ले रखी है, टनल मास्टर है, मतलब एक।
यानी एक पूरा करियर तो इसका ही है।
और इसको सीखना भी आप इमेजिन करिए, स्काई डाइविंग हम बात कर रहे हैं कि thirteen thousand feet, twenty five thousand feet से जंप लगाना, आप हेलीकॉप्टर और प्लेन में बैठते हैं तो आपको लगती होगी ना ऊंचाई, तो तेरह हज़ार फीट से ये डेयर डेविल बंदे, पैराट्रूपर, पैराशूट रेजिमेंट है हमारी पूरे पास, उसमें भी मुझे लगता है कि ये one of the finest sky divers in the country होंगे। वन ऑफ द इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मेरे पास डेटा नहीं है कंपेयर करने को। अगर मेरी बात आप कहिए तो मैं, मुझे लगता है कि वो नंबर वन स्काई डाइवर है।
अच्छा,
पैराट्रूपिंग की तो बात ही नहीं कर रही मैं पैराट्रूपर्स के वर्ल्ड में, लेकिन अगर बह, सबसे बेहतरीन जो पैराट्रूपर्स इस देश के पास हैं और सबसे जो बेहतरीन स्काई डाइवर्स इस देश के पास है, उसमें Brigadier saurabh singh shekhawat है। कोई डिग्री, कोई रेटिंग ऐसी नहीं है जो उनके पास नहीं है। काफ़ी बड़े बड़े इन्होंने कीर्तिमान हासिल कर रखे हैं। तो आप देखिए कि ये एक बेहतरीन योद्धा तो, तो है ही, साथ साथ इस देश के बहुत बड़े माउंटेनियर भी हैं, बहुत ही बड़े पैराट्रूपर भी हैं। ये एक्सट्रीम स्पोर्ट्स की कैटेगरी में आता है। और एक रीज़न है ना, हम अपने स्पोर्ट्समैन को बहुत ही हाई रिगार्ड्स में रखते हैं, उनको फैसिलिटेट करते हैं, बहुत इंस्पायर होते हैं, बिकॉज ये जो स्पोर्ट्स पर्सनैलिटीज़ हैं, द स्पिरिट ऑफ एडवेंचर, एक जो समाज का जो स्पिरिट होता है, कॉन्शियस होता है, उसको हाई रखते हैं, इंस्पायर करते हैं ना। विराट कोहली कितनों को इंस्पायर कर रहे हैं, तो चैलेंज लेने की।
चैलेंजेस को लेने की, उसको
और हर कोई स्पोर्ट्समैन भी नहीं बन सकता है, बहुत ही लगन, बहुत हार्डवर्क होती है। कई बार पैराट्रूपिंग, अब मैंने कीर्तिमान तो बता दी है, उसकी कहानी पीछे की इस किताब में है कि कितनी बार वो गिरे हैं, उनकी हड्डियां टूटी हैं, उनके स्पाइन में चोट लगी है, पर फिर भी वो रुके नहीं हैं, वो चलते गए हैं। बहुत ही अच्छे वो हॉर्स राइडर भी हैं, इक्वेस्ट्रियन, बहुत ही, वो राजस्थान से बिलोंग करते हैं, वहाँ पे हर बच्चा बच्चा घोड़ा चलाता है, तो छः साल की आयु से वो घोड़े चला रहे हैं और वो एक्सपर्ट राइडर है, वो बिना सैडल के भी राइडिंग कर लेते हैं। वो लद्दाख में भी इतनी ऊंचाई पे वो अपने घोड़े दौड़ा रहे हैं। और एक पूरी उनके साथ वीडियोस भी आई थी ए एन आई वगैरह पे, जहाँ पे पूरी एक रेजिमेंट है छोटी सी, मतलब epitome of energy and everything else.
epitome of and being energetic person.
His life is very disciplined because अब देखिए वही है, यहाँ पे युवाओं के लिए कितनी बड़ी प्रेरणा है कि उसमें लिखा है मैंने कि अब वो बहुत ही रेजिमेंटेड डिसिप्लिन्ड रूटीन मेंटेन करते हैं। सुबह चार बजे उठना, ठीक है, हमको रोज़ ऑफिस आने में प्रॉब्लम होती है ना, और हमारा हम हम सभी बहुत व्यस्त हैं। वो एक सोल्जर है, हर एक सोल्जर की लाइफ बहुत बिजी होती है, उसमें भी वो सुबह चार बजे उठते हैं। बाय द टाइम ये पाँच बज रहा होता है, वो अपनी पीटी ड्रिल अपने बंदों के साथ, चाहे वो लद्दाख में हो, उसकी भी काफ़ी चर्चा रही है सोशल मीडिया पे, चाहे वो लद्दाख में हो या कहीं पे भी हो, पीटी ड्रिल उनका सर्दी गर्मी बरसात करनी ही करनी है। फिर जहाँ जब मैं उनसे इंटरव्यू ले रही थी तो स्विमिंग पूल था वहाँ पे, तो वो पाँच बजे पीटी ड्रिल के बाद स्विमिंग भी कराते थे। By the time it's seven o'clock he is ready for the office. आप ऐसा भी नहीं कि सोल्जरिंग में कहीं कर रहे हैं, और इसी रेजिमेंटेड रूटीन और डिसिप्लिन की वजह से वो हर माइलस्टोन अचीव करते जा रहे हैं। तो वो पैशन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। अब अगेन जैसे आप उनकी वाइफ की बात कर रहे थे, रेणुका मैम की, तो अब हमने उस सोल्जर की तो बात कर ली कि कितना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, है ना, कि कितना ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सोल्जर है।
तीन बार एवरेस्ट सब कुछ जी,
बट अगेन यही चीज़, यही पहलू आ, मैंने दिखाने की कोशिश करी है कि अगर कोई बंदा खड़ा है कहीं पे तो उसके पीछे उसके परिवार की बहुत बड़ी ताकत होती है, वो स्ट्रेंथ होती है।
तो स्ट्रेंथ वहाँ से आती है।
रेणुका मैम वही मुझे बता रही थी कि 26 साल की शादी में दो या तीन साल ही, मतलब बहुत कम टाइम साथ में रहे हैं वो, क्योंकि जब वही कह रही थी कि अगर सौरभ ऑपरेशंस में नहीं होते थे तो या तो वो माउंट एवरेस्ट चढ़ रहे होते थे या पहाड़ों पे मतलब समिट कर रहे होते थे या यूएन मिशंस पे होते थे या पैराट्रूपिंग सीख रहे होते थे। तो और इन सब को करने से पहले दो दो साल की ट्रेनिंग्स भी होती है ना, आपको उस लेवल पे जाना होता, तो वो घर पे कभी रह नहीं पाए। तो वो बता रही थी कि मेरे बच्चों को मैंने कभी देखा ही नहीं फादर से डिमांड करने में, जबकि स्कूल्स में सारे बच्चों के फादर्स आते थे और बहुत अच्छा वो करते थे। मैंने मेरे बच्चे तो फादर घर पे छुट्टियों में आ जाते तो बहुत खुश हो जाते थे। मैंने झाड़ू भी खुद किया है, पोछे भी खुद लगाए हैं, अपना काम भी खुद किया है, बच्चों को भी, मतलब बच्चे भी बहुत अच्छा कर रहे हैं, उनकी दोनों लड़कियां बहुत अच्छा कर रही हैं, तो उनके पेरेंट्स का काफ़ी कॉन्ट्रीब्यूशन है। तो Brigadier saurabh singh shekhawat खड़े तो हैं बट पूरा परिवार उनके साथ खड़ा है, उनकी मदर का भी बहुत सपोर्ट है। तो यही समाज को सिखाने की इन कहानियों की थ्री कोशिश है।
कि आपके सपनों को अगर परिवार का और साथ मिल जाए तो थोड़ा साथ आसानी से।
परिवार का साथ भी बहुत ज़रूरी है। अगर आपको सक्सेसफुल होना है या अगर आपको कोई सक्सेसफुल इंसान दिख रहा है तो परिवार का कंट्रीब्यूशन तो है ही वहाँ पे।
जैसे मैंने इस इंट्रो की बात शुरुआत में कहा था कि हम और आप यहाँ तसल्ली से इस बातचीत को रिकॉर्ड कर पा रहे हैं, कुछ लोग इसे बहुत आसानी से सुन पाएंगे, कई लोग, वो इसलिए क्योंकि हमारे लिए ये व्यवस्था बन सके, इसलिए कई लोगों ने जिनके शायद हम नाम नहीं जानते पर हम बहुत सिर झुकाकर उनके लिए कृतज्ञ हैं, उन लोगों ने अपनी जान की बाजी लगाई, वीरगति को प्राप्त हुए। मैं आपका ध्यान captain tushar mahajan की स्टोरी पर लाना चाहता हूँ और आपने बहुत सुंदर तरीके उसका जो सबटाइटल है वो है the enigma who went too soon. I think तीस का दशक भी वो नहीं देख पाए होंगे, छब्बीस बरस की उम्र रही होगी, भगत सिंह के पोस्टर लगाते हैं, इंस्पायर होते हैं, स्टेटस पर कहते हैं कि साहब देशभक्ति तारीखों की मोहताज नहीं होनी चाहिए। थोड़ा बताएं हमारी जनरेशन को।
Captain tushar mahajan की जब मैं बात करती हूँ ना तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि ना आ, मैं मूवी स्टार से प्रेरित नहीं होती हूँ। मुझे ये जो देश के रियल हीरोज़ हैं ना, रियल हीरोज़ मुझे प्रेरित नहीं करते हैं। मुझे रियल हीरोज़ इतने ज़्यादा प्रेरित करते हैं कि मैं किताबें लेकर के आ जाती हूँ। किताब लिखने में बहुत श्रद्धा चाहिए होती है, बहुत जुनून चाहिए होती है, काफ़ी परेशानियाँ होती हैं किताब लिखने में। तो जब तक आप में जुनून और श्रद्धा नहीं है ना किसी चीज़ के लिए, आपके टॉपिक्स, आपके कैरेक्टर के लिए, आप नहीं लिख सकते हैं। सो, ये जैसे आजकल के युवा शायद विकी कौशल है या दीपिका पादुकोण है या इस तरह के जो हमारे रियल हीरोज़ हैं उनसे प्रेरित होती हैं, मुझे मैं हमारे रियल हीरोज़ से प्रेरित होती हूँ और मैं उन उनका दर्जा कहीं बड़ा है, क्योंकि आ, अनगिनत कुर्बानियाँ जाती हैं एक सोल्जर को बनाने में, और फिर वो सोल्जर जब वीर गति को प्राप्त होता है तो देश के लिए बहुत बड़ा नुकसान होता है। उसके बाद अगर Special Forces ऑपरेटिव है, उसमें भी captain tushar mahajan है, तो उस उस दुख की, उस लॉस की आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। छब्बीस साल की उम्र में, छब्बीस साल कैसी उम्र होती है, उन्होंने 2016 में पंपोर ऑपरेशन में लड़कपन नहीं जाता है, दोस्त होते हैं, मूवी देखना है, बाइक राइड करनी है, सब तुषार महाजन करते थे।
लड़कपन नहीं जाता है छब्बीस तक तो।
बहुत ही दोस्तों के साथ बिल्कुल पता ही नहीं चलेगा कि इतने खतरनाक योद्धा हैं। बाइक बाइक बहुत प्यारी, कार कहीं भी रोक लेना, रोड पे डांस कर लेना, जंगलों में जब एम्बुश में बैठे हैं तो हल्दीराम की भुजिया खाते थे आ, ना, आ, उनको टेक्नो म्यूज़िक बहुत पसंद था, फुल म्यूज़िक बजता था, जैसे हमारे यंगस्टर होते हैं। और पर्सनैलिटी बहुत ही कमाल की, जिन जितने लोगों के जो उनके कॉमरेड से मैंने इंटरव्यू लिया, वो बता रहे थे कि पहली चीज़ जो स्ट्राइक करती थी उनकी पर्सनैलिटी बहुत स्ट्राइक करती थी। जम्मू कश्मीर के थे, माइग्रेंट फैमिली से बिलोंग करते थे, परिवार ने काफ़ी कष्ट देखा है। देवराज अंकल और आशा आंटी ने, उनका भी बहुत जम्मू कश्मीर में, जम्मू में बहुत नाम है उनका, उधमपुर के रहने वाले हैं। देवराज अंकल टीचर रहे हैं, काफ़ी डॉक्टर्स एंड इंजीनियर्स तैयार किए हैं, अपना तो बेटा ही खैर देश के लिए दे दिया इन्होंने। सो ऐसे परिवार भी है हमारे बीच में। तो वो एक तो उनके जो लुक्स थे बिल्कुल गोरे चिट्टे लंबे, तो ये उनके कॉमरेड्स बताते हैं कि पटका बांधते थे, बहुत ही स्टाइलिश पर्सनैलिटी थे, स्टाइलिश यंगस्टर्स थे। वो हाफ ग्लव्स, टैक्टिकल ग्लव्स पहनते थे, ये एम फोर लेके रहते थे। नॉर्मली वो बताते हैं कि भाई टावर हमारा फेवरेट होता है, बट उनको एम फोर बहुत पसंद था।
सो, ऐसी डायनामिक पर्सनैलिटी क्या कोई हीरो मुकाबला करेगा? उसके बाद अगर ऑपरेशंस देख लें, वो रियल लाइफ में कर रहे हैं, इतने सारे मल्टीपल लैंग्वेजेस उनको पता थे, अरेबिक, उर्दू, बाल्टी, काफ़ी इनकी नॉलेज थी, इन्होंने कर रखा था। देश के लिए काफ़ी कारनामे उन्होंने किए। जब वो वीरगति को प्राप्त हुए थे तो उनके फैमिली मेम्बर्स को पूरे देश भर से कॉल आए थे। मतलब कह रहे, लोग कह रहे थे कि ये तो हमारा पोर्टर था, ये तो हमारे यहाँ पे ड्राइवर का काम करता था।
अच्छा, कि कोवर्ट ऑपरेशंस में वो उस रूप में रहते होंगे?
हाँ, क्योंकि फौज का अपना कोवर्ट नेटवर्क होता है, बिना स्पाई नेटवर्क के और इंफॉर्मेशन नेटवर्क अगर आपका स्ट्रांग नहीं है तो आप कोई भी युद्ध नहीं जीत सकते। इंफॉर्मेशन is make और ब्रेक।
कोवर्ट का थोड़ा आसानी से भाषा में बता दें कि जब आप छद्म रूप से रहते हैं ताकि आप सेवा सेवा कर सकें, ज़रूरी नहीं कि हर जगह आपके हाथ में पिस्तौल या गन या बंदूक ही हो, आप अलग तरीके से भी उसमें कंट्रीब्यूट करते हैं।
हाँ हाँ, तो अलग तरीके से, जैसे रॉ है हमारे पास, मिलिट्री इंटेलिजेंस है, तो फौज की भी अपने अपने जासूसी कह लीजिए, है ना, उनको हम कोवर्ट ऑपरेटर्स कहते हैं।
जासूसी,
तो बहुत ही स्ट्रांग और लीथल होती है, डरने की ज़रूरत है अगर टेररिस्ट देख रहे हैं तो। <laughs> तो आ, ये बहुत ही स्ट्रांग नेटवर्क होता है। ओ जी डब्ल्यूज वगैरह क्योंकि वैली में काफ़ी होते हैं, तो उनके बीच में हमारे बंदे भी रह रहे होते हैं, कई तरीके से रह रहे होते हैं। तो आ, उसमें captain tushar mahajan बहुत ही आ, कमाल के आ, योद्धा थे। मतलब मुझे लगता है कि देश के लिए जिसने अपनी आ, खून खून दे दिया, सुप्रीम सैक्रिफाइस दे दिया, वो वैसे ही बाकी योद्धा तो सभी अच्छे हैं, उनमें वो सबसे अच्छा योद्धा है ना, जो देश के लिए जान ही दे दी, क्या बता। तो मैं जो उनकी पर्सनैलिटी की बात कर रही थी, क्योंकि पंपोर ऑपरेशन में उन्होंने अपना सैक्रिफाइस दिया था, और ये तब हो रहा था जब इस देश में जाट आंदोलन चल रहा था।
ऑपरेशन पंपोर 2016 सितंबर।
हाँ जी, तो जब देश में जाट आंदोलन के समय की आसपास की ही बात है ये, तो जब देश के एक क्षेत्र में कुछ युवा राइट्स कर रहे थे, दंगे फसाद कर रहे थे, बसेस को जला रहे थे, वहाँ पे हमारे पास ऐसे योद्धा हैं भारतीय सेना में जो कि देश में स्वतंत्रता और संप्रभुता को कायम रख रहे हैं कि उनके लिए कुछ मैटर नहीं करता है, उनके लिए सिर्फ देश सर्वप्रथम है। और उन्होंने 26 साल की आयु में, उनकी शादी भी नहीं हुई थी, होने वाली थी, उनके भी माँ बाप थे, आ, देश के लिए हंसते हंसते अपनी जान दे दी। तो ऐसी ये सच्ची कहानियाँ हैं। तो ऐसा नहीं है कि आ, जो आपको स्वतंत्रता और संप्रभुता मिल रही है, एक तरफ ये भी युवा है ना जो बसेस जला रहे हैं, एक तरफ ये युवा है जो देश के लिए जान दे रहे हैं। तो मुझे लगता है ऐसी कहानियों को ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए हमें। उनकी मदर का जो के जो फोटोग्राफ्स थे वायरल हुए थे, वो कॉफिन पे रो रही हैं। अब बताइए कि जिस मदर ने या जिस फादर ने बुढ़ापे का सहारा कहते हैं ना, जवान लड़का चला जाए, पिपिंग कर रहे हैं, खांसता हुआ चेहरा, एक बेटा, मतलब इतना प्यारा बेटा, दो लड़के हैं उनके, एक बेटा फौज में उन्होंने दे दिया। अपने लड़के को खोने का गम क्या होता होगा उनके लिए, तो उनका बस बेटा था।
बट कैसे कैसे लोग हैं ना, ये यही नैरेटिव्स मैं समाज के सामने लाने की कोशिश कर रही हूँ।
मैम एक सवाल इसमें ये था, और ये बहुत आत्मपरीक्षण नुमा सवाल है, are we doing enough for our forces और their martyred families? क्या हम सरकार के तौर पर, समाज के तौर पर उन लोगों के लिए एक जब वो उस जब वो बलिदान होता है, जब वो वीरगति को प्राप्त होते हैं, तब तो जैसे हमने शुरुआत में बात की थी कि तब तो काफ़ी अनाउंसमेंट सरकारों की तरफ से भी आते हैं, नेता अफसर भी पहुंचते हैं, हमारी भी रक्त में फड़ियाँ उठती हैं, हम भी नारे लगाते हैं कि चार स्टेटस पोस्ट Instagram स्टोरी कर देते हैं। लेकिन उसके बाद जब वक्त बीतता है, वो उनके जब हमारे आंसू सूखते हैं लेकिन उनकी आंखें अभी भी गीली रहती हैं। Are we doing enough for our the families of our forces?
देखिए, अगर आप इस सवाल को मुझसे पूछ रहे हैं तो मैं आपको यही बताऊंगी कि जिस जिस इंसान ने, जिस परिवार ने अपना बेटा खो दिया, पति खो दिया, और जिस इंसान ने सुप्रीम सैक्रिफाइस, है ना, सर्वोच्च बलिदान दे दिया देश के लिए, उसके लिए आप कभी भी कुछ भी नहीं कर सकते हैं, है ना।
कुछ नहीं कर पाएंगे।
और जितने सोल्जर्स से मैंने बात करी, जैसे महेंद्र साहब से भी मैंने सवाल पूछा था, वो आपको हर इतना स्वाभिमान होता है एक सैनिक के परिवार में, क्योंकि सैनिक के साथ मैंने बताया ना कि शेर के साथ शेरनियाँ ही रहेंगी, तो उस इतना स्वाभिमान होता है कि आप मेरे पति ने देश के लिए जान दी है, देश के लोगों के लिए जान दी है। वो स्वाभिमान, वो प्राइड इतना अनपैरेलल्ड होता है, तभी ना आप यूनिफॉर्म पहन रही हैं, वाइफ्स पहन रही हैं और कोई रीज़न और नहीं होता है, पैसों की बात नहीं है, कुछ नहीं। फौज ध्यान रखती है, फौज एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो बहुत ध्यान रखती है, तभी ये स्ट्रक्चर आज तक क्रम्बल नहीं हुआ है। हर सिस्टम में थोड़ी कमियां कोई भी फाइंड कर सकता है, बट फौज में एक पूरा सिस्टम है। जैसे जो जो हमारे वीर है, उनकी जो जो औरतें विधवा हो जाती हैं, उनको हम विधवा भी नहीं कहते हैं, वीर नारी सम्मान के साथ कहते हैं, वीर नारी, ब्रेव, और है ना, इससे बड़ा कलेजा कहाँ से आएगा, इससे ज़्यादा मजबूत औरत कहाँ देखेंगे आप।
तब जो आपको पता है कभी भी सूचना आ सकती है,
कभी भी सूचना आ सकती है, तब भी you marry a soldier, you give him, you inspire him. हर एक बंदा जो बॉर्डर पे ना, ये कहा भी जाता है सैनिकों के बारे में कि हम उसके लिए नहीं लड़ते जो हमारे सामने है, जिनको हम पीछे छोड़ के आए ना उसके लिए हम लड़ते हैं, ये सैनिक कहते हैं। तो ये औरतें हैं जो उनको इंस्पायर करती हैं, बिकॉज एक सेकंड का डिस्ट्रैक्शन बॉर्डर पे ना देश को बहुत भारी पड़ सकता है। अगर बीवी ने फ़ोन लगाया, जैसे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड भी कर रहे होते हैं ना, और बॉर्डर पे हस्बैंड तैनात है, फ़ोन करके कह दिया कि घर में पानी नहीं आ रहा है, तुम बहुत ही बुरे हो, घर नहीं आते हो, पाँच महीने हो गए, बच्चों के स्कूल में नहीं गए, बच्चों को क्या, हाँ, तो अगर उसका एक सेकंड का डिस्ट्रैक्शन होगा ना जब वो बंदूक पकड़ के खड़ा है, तो आप सोचिए कि देश को भारी पड़ जाएगा, बिकॉज उस एक साथी की कमी की वजह से, डिस्ट्रैक्शन की वजह से पूरा ऑपरेशन फेल हो सकता है।
तो मोराल डाउन और वो सब
आप लोगों ने काफ़ी कुछ देख लिया ना, सब कुछ आ गया आज तो मीडिया में, गलवान युद्ध के विजुअल्स आप लोगों ने देख लिए, उसमें अगर आप फोकस्ड नहीं है तो ये वो औरतें हैं, ये वो और परिवार है जो हमारे सैनिकों को इतना इंस्पायर कर रहे हैं, होप दे रहे हैं, उनको घर लौटने का एक खुशी, एक होप रहता है कि ये मैं मिशन पूरा कर लूँगा, मैं अपने घर जाऊँगा। तो आप ऐसे परिवारों के लिए देश क्या ही कर सकता है, एक्सेप्ट आप श्रद्धा रखिए। अब आपके जो आप सवाल पूछ रहे हैं, मैं हमेशा हर जिस, जिस इवेंट में जाती हूँ, जिस इंटरव्यू में जाती हूँ, मैं कहती हूँ कि एज अ देशवासी जो आप सवाल पूछ रहे हैं सरकार, आप यही कर सकते हैं, ग्रेटफुल रहें।
ग्रेटफुल रहें,
और अगर एक सैनिक का परिवार आपके ऑफिसेज में आ रहा है, आपके बैंक्स में आ रहा है, आपके हॉस्पिटल में आ रहा है, तो अगर आप एक प्रेसिडेंट को जो सम्मान देंगे, उस वीर की वाइफ को दीजिए, उनकी मदर्स को दीजिए, उनके परिवारों को वही रिस्पेक्ट दीजिए, इतना ही चाहिए। बाकी फौज ध्यान रखती है, बहुत ध्यान, तभी तो रह रही है ना ये, तभी तो ये स्ट्रक्चर क्रम्बल नहीं हुआ है और सस्टेन कर रहा है हमारा। तो पैसे नहीं चाहिए किसी को, सम्मान दीजिए, ग्रेटफुल रहिए, क्योंकि कई तरह की न्यूज़ आ जाती हैं। और एक अपने सपनों को जब आप पूरा करते हैं तो ये मन में ध्यान रखिए कि ये आप सपने इसलिए पूरा कर पा रहे हैं, अफगानिस्तान या यूक्रेन जैसा हाल नहीं हो रहा है, बिकॉज भारतीय सैनिक युद्ध के, युद्ध भूमि में और वर्ल्ड में नंबर वन है। उनकी इतनी मजबूती से खड़े हैं ना कि हम देश में हमारा हाल वो अफगानिस्तान वाला नहीं हो सकता है। हमको इतना कॉन्फिडेंस अपने सैनिकों पर है ना, वो कॉन्फिडेंस आपका सैनिकों से आता है।
हाँ, आज तक अभी हमारे यहाँ पाकिस्तान, वरना बगल का ही देश है पाकिस्तान, वहाँ पे आर्मी और सरकार का क्या हुआ, हमारे यहाँ कभी आज तक इस तरह की स्थिति नहीं हुई, कूप की तो बात ही नहीं हुई
आप देख लीजिए, आप देख लीजिए। हाँ, तो ये और ये सैनिक कौन होते हैं? समाज से ही आते हैं ना, उन्हीं उन्हीं परिवार से आते हैं, उनके परिवार।
हमारे आपके बीच के लड़के।
तो ये कुछ ऐसे जो भारतीय सभ्यता संस्कृति की जो हम बात कर रहे हैं, ये आज तक अक्षुण्ण है। तो ये इस इसका कारण ही यही है कि हमारे ही इस समाज में जब लोग राइट्स कर रहे हैं या एक डिसरप्टिव नैरेटिव, समाज तोड़ने की बातें करते हैं, देश तोड़ने की बातें करते हैं, हमारे कुछ युवा ऐसे हैं जो यूनिफॉर्म पहनते हैं, सेना में सर्व करते हैं, उनके परिवार भी उतने ही जोशीले और देशभक्त होते हैं। उस देशभक्ति से आपको स्वतंत्रता संप्रभुता मिल रही है। Hold gratitude for them, be thankful for them. और कभी आपके पास कोई सैनिक का परिवार आ रहा है, treat them with utmost respect, treat them like the president of India, you know, just that, that's it, that's all they want.
Treat them with utmost respect.
जो देश के लिए जान देने की ताकत रख रहा है दीपक जी, वो उसको क्या चाहिए, है ना, बस इतनी सी बात है।
सैनिक परिवारों का स्वाभिमान और हमारी और आपकी एक नैतिक जिम्मेदारी या नैतिक शर्म बनी रहे कि हम उनके प्रति कृतज्ञ हो पाएँ और उनके जो Balidan है उसके प्रति अपनी तई जिम्मेदारी दे पाएँ। दो आखिरी के सवाल हैं मैम मेरे। आ, प्रेम पर हमारे समाज में इन दोनों बहुत कुठाराघात होता है, चाहे वो अलग-अलग शगुफों के आधार पर होता हो, चाहे वो कुछ रियल घटनाओं के आधार पर होता हो। मैं चूँकि मनीष सिंह और मिसेस आस्था पंवार, मतलब मैं पंवार और पंवार में कंफ्यूज हो रहा था, इसलिए मैं देख लिया अपने नोट्स को। इस प्रेम कहानी के भीतर के जो, क्योंकि हमने ये सारी इसमें स्टोरीज पढ़ी, ये प्रेम कहानी मतलब इस स्टोरी को पढ़ते हुए भी मैं बहुत भीतर से विचलित हो रहा था, बहुत भीतर से तरल हो रहा था। तो इस कहानी को थोड़ा और हमारे दर्शकों को बताएं, क्योंकि उन सब कहानियों में शौर्य है, इस कहानी में शौर्य है, पर इस कहानी में प्रेम के भी कोपले हैं।
हाँ जी, जब मैं ये कहानी लिख रही थी तो बहुत ही प्यारी सी, जब आप कहानी लिख रहे होते हो तो बेसिकली आपको पता नहीं होता कि उस कहानी का रुख क्या होगा, क्योंकि मैं एज अ स्टोरी टेलर मेरे आठ साल में मैंने चार किताबें लिख ली हैं, पाँचवीं पे काम चल रहा है। तो मेरा ये अनुभव है कि आप कहानी को नहीं लिखते, कहानी आपको लिखती है।
पात्र अपने हिसाब से शब्द दे देते हैं आपको।
अपने बस पात्र अपने हिसाब से शब्द दे देते हैं और उस हिसाब से वो कहानियाँ की तैयार हो जाती हैं। सो, जब मैं लिख रही थी तो मुझे आ, अंदाज नहीं था, बहुत प्यारी सी लव स्टोरी मेरे दिमाग में थी जो लिख रही थी, बट इसका पर्पस इतना बड़ा होगा और ये कहानी इतनी ज़्यादा पसंद की जाएगी, बिकॉज बहुत बड़े बड़े भी नाम है ना, brigadier Saurabh Singh Shekhawat, colonel Santosh Mahadik, Mahendra साहब, ऐसे नाम है इस किताब में।
पर मुझे नहीं पता था कि इस कहानी का पर्पस इतना बड़ा हो जाएगा, क्योंकि ना मुझे कई सारे डिसेबल्ड लोगों ने आ, मेरे सोशल मीडिया चैनल्स पे मुझसे कांटेक्ट किया, उनको बहुत होप आई है इस कहानी से, because इस कहानी का सेंस ये रहता है कि आ, जो मेजर मनीष सिंह हैं, नाइन Para Special Forces के बहुत ही अच्छे खतरनाक योद्धा हैं और देश को काफ़ी सेवाएं देते हैं अपनी। एक ऑपरेशन में, एक बहुत ही थ्रिलिंग ऑपरेशन है इसमें जिसमें मेंशन भी किया है, उनको स्पाइन में गोली लग जाती है और परमानेंटली व्हील चेयर बाउंड हो जाते हैं, है ना। एक आम आदमी, आपकी उंगली कट जाएगी ना, आपकी या मेरी, हमारा मोरल डाउन हो जाएगा, है ना, हम हम कहेंगे हमारी तो ज़िंदगी बेकार हो गई है। पर देखिए हमारे सैनिकों को की सिखलाई क्या होती है, उनका मोरल नहीं डाउन होता है। वो जब मैं मिली बहुत ही हंस हंसमुख खुशमिजाज इंसान, हंसता हुआ चेहरा, और आज भी देश को सेवाएं दे रहे हैं, मतलब पेंशन लेके घर बैठने की उनको वो कर सकते हैं, क्योंकि तकलीफ होती है ना, हमें ही रोज़ ऑफिस आने में कितनी परेशानी होती है अपना काम करने में। वो डिसेबल्ड है, परमानेंटली व्हील चेयर बाउंड है, आराम से की ज़िंदगी बिता सकते हैं। बट वो देखिए सिखलाई क्या है Special Forces की और इंडियन आर्मी की, कि वो यूनिट से जुड़े रहना पसंद करते हैं, देश को अभी भी अपनी सेवाएं दे सकते हैं, देते हैं। तो अब जो नैरेटिव्स की आप बात कर रहे थे कि हम उस एरा में रह रहे हैं कि हम अपने यंगस्टर्स को फीड कर रहे हैं पर्पसली कि ट्रू लव आज की डेट में एग्जिस्ट ही नहीं करता। Because हमारे, हम जैसे मीडिया में ही आप लोग क्या दिखाते हैं, आप ये दिखा रहे हैं कि भाई इलेवन पार्टनर्स हैं, वो चॉप कर रहे हैं, बहुत बहुत ही अगली नैरेटिव्स आ रहे हैं। और वो भी एक नैरेटिव है, जो कहानी मैं लेके आई हूँ वो भी एक नैरेटिव है, ये ट्रू, ये दोनों ही ट्रू हैं, ठीक है। तो ऐसी कहानियाँ भी आनी चाहिए ना समाज के पास ना।
अपने तई अपना सच चुनने की आज़ादी तो मिलनी ही चाहिए।
हाँ, हम, हमें अपना सच चुनने की आज़ादी है। मैंने अपना सच चुन लिया है कि मैं पॉजिटिव कंस्ट्रक्टिव कहानियाँ, होप देने वाली कहानियाँ जेंजी को देना बहुत ज़रूरी है। Because जैसे हम तो बड़े हो गए ना भगत सिंह और छत्रपति शिवाजी महाराज की कहानियाँ सुन सुनकर, जेंजी को उनके आइकॉन देना ज़रूरी है। हम उस, देखिए ना, उस सभ्यता संस्कृति से बिलोंग करते हैं दीपक जी, जहाँ पे सीताराम, राधा कृष्ण के एग्जाम्पल हैं। हमारी जो संस्कृति है, हम भी तालिबानी बन सकते हैं ना, उसमें परिवारों को विशेष स्थान दिया गया, औरतों को विशेष स्थान दिया गया, उनको देवी बोलते हैं। उसका कारण है तभी एक जो, एक जो सात्विक नेचर है भारत देश का, वो आज भी बना हुआ है ना। और यही परिवारों की हम, हम इतनी चर्चा करें कि परिवार स्ट्रेंथ देते हैं उस आदमी को, अगर हीरो बनाया तो उसके परिवार का कंट्रीब्यूशन रहता है, उन औरतों को अच्छा, कई तरह के Instagram के रील्स देख लीजिए, मैं देखती हूँ यंगस्टर्स बहुत ही, बहुत ही वल्गर कंटेंट होते हैं जो लड़कियाँ हैं और है ना। तो हम अपने यंगस्टर्स को ये फीड कर रहे हैं कि जो एक मॉरल कंपस होता है सोसाइटी का, वो डाउनग्रेड हो गया है। बट ऐसा नहीं है, कहानियाँ चुनने की आज़ादी होनी चाहिए, ये कहानियाँ उस तरह की कहानियाँ लाने की आप में कुव्वत होनी चाहिए, सामर्थ्य होना चाहिए। तो वैसी कहानी मेजर मनीष सिंह और आस्था पनवर का है।
मिसेस पनवर जब आस्था ने एक न्यूज़पेपर में मेजर मनीष सिंह के बारे में पढ़ा कि भाई परमानेंटली डिसेबल्ड सोल्जर है, और आप विश्वास नहीं करेंगे, न्यूज़पेपर पढ़ते ही उनको प्यार हो गया।
अच्छा।
मुझे विश्वास नहीं हुआ, मैंने न्यूज़पेपर पढ़ के आपको कैसे प्यार हो सकता है। बट देखिए, मैं जब अपनी तीसरी बुक लिख रही थी ना, फोर्स बिहाइंड द फोर्सेस, उसमें भी ऐसी कहानी है जिसमें कैप्टन नवीन नगप्पा हैं, उनकी वाइफ हैं आज मिसेस सौम्या नगप्पा, उनके साथ भी यही हुआ था, न्यूज़पेपर पढ़ के प्यार हो गया था। तो ऐसी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो उनको प्यार हो गया बहुत ही मुश्किलों के साथ। डिसेबल्ड के साथ कौन सा परिवार अपनी लड़की की शादी करना चाहेगा, बट बहुत ही मुश्किलों के बाद उनकी शादी होती है। बहुत ही प्यारी सी स्टोरी है, एडवेंचर भी है।
अच्छा, परिवार का कैसा रिएक्शन था दोनों तरफ से?
बहुत ही स्टिफ थे। आप सैनिकों की रिस्पेक्ट आप करेंगे, बट जब अपनी बेटी देने की बात आएगी, आप परमानेंटली डिसेबल्ड है, आप दे देंगे, तो एक जाहिर सी बात है ना, माँ बाप के लिए जिगर का टुकड़ा होता है, वो भी उसमें लिखा है मैंने।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो वो बहुत ही एडवेंचरस सी कहानी है, बट इवेंचुअली वो शादी करते हैं, they live happily ever after. तो बहुत ही होपफुल, बहुत ही प्यारी सी लव स्टोरी है। समाज को यही बताने की कोशिश, जेंजी को यही बताने की कोशिश कर रही हूँ कि ट्रू लव आज भी एग्जिस्ट करता है and you should believe in it.
अच्छा,
ये है। हाँ जी।
अंत में चलते चलते हम जब कोविड हमारे मुल्क में या दुनिया में आहट दे चुका था और उसी अप्रैल में भारी बर्फबारी के बीच एक operation randori behak हुआ, पॉइंट ब्लैंक से आतंकवादियों को मार गिराया गया और किस्मत का एक बहुत बड़ा इसमें रोल था। operation randori behak के बारे में चूंकि वो विकीपीडिया की इन्फॉर्मेशन तो बहुत रही, पर ये जो जिसमें वेल्लोर जैसे आप मुझे बता रहे जिस किताब को पढ़ते हुए मिलता है कि वो वहाँ से गिरे हैं, उसके बावजूद भी कई नौजवान, कई, कई हमारे जवान ऐसे थे, जांबाज ऐसे थे जो अपने दोस्तों की खातिर, उनका अपना परिवार है, घर है, गृहस्थी है, सब कुछ है, लेकिन सिर्फ इसलिए चूंकि एक कॉमराडरी है, चूंकि एक सहयोग की भावना है, चूंकि एक साथ की टीम की भावना है, वो गए और उन्होंने बाद में उसमें योगदान दिया। operation randori behak, ओवर टू you.
operation randori behak के जो रिव्यूज़ आ रहे हैं उसमें काफ़ी रीडर्स कह रहे हैं कि यही एक कहानी है इस किताब में जिसको पढ़ के उनके आंसू नहीं रुक रहे हैं। काफ़ी एडवेंचरस कहानियाँ हैं बाकी शौर्य की और हमने बातें करी हैं, बट uh, जो रंगदोरी बाहिक है उसमें जो रीडर्स कह रहे हैं, बिकॉज जब आप लिखते हैं तो आपको इम्पैक्ट नहीं पता होता, रीडर्स कह रहे हैं कि इस कहानी को पढ़ते समय हमारे आंसू नहीं रुक रहे हैं। देखिए, जो भारतीय सेना है ना, वो कमरेडरी पे खड़ी है, brother of arms, band of brothers, ये जो brother in arms, band of brothers, ये जो टर्म्स है ना, ये आपको फौज के कंटेक्स्ट में ही मिलेंगे। आपको ये एक टर्म बैंक के कंटेक्स्ट में, हॉस्पिटल के कंटेक्स्ट में नहीं मिलेगा, ये फौज एक्सक्लूसिव टर्म्स हैं। कमरेडरी, भाईचारा, ये ये वो एथो है जिसने इंडियन आर्मी को आज भी सस्टेन कर रखा है। क्योंकि जब आप जंगल में रहते हैं ना, पहाड़ों पे अकेले बैठे हैं या सियाचिन में आप देश को अपनी सेवाएं दे रहे हैं, तो उस समय आपका परिवार नहीं होता है, उस समय आपका साथी होता है, आप ही के जैसे एक दूसरा सिपाही होता है जो आप ही के साथ, आप ही के साथ बंदूक लेके वहाँ खड़ा है।
तो एक साथ की भावना।
तो उस साथी के भरोसे आप वहाँ पे वो पोस्ट मैन करते हैं।
सो, अगर आपके बीच में कमरेडरी नहीं रहेगी, विश्वास नहीं रहेगी और वो प्यार नहीं रहेगा, प्यार होना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको उस बंदे के लिए, अपने साथी के लिए प्यार नहीं है तो आप कभी भी युद्ध नहीं जीत सकते हैं। मैं आपको बता रही हूँ, भारतीय सेना इसलिए बहुत विशेष है ना, कारगिल का युद्ध हम जीत गए, अन इम्पॉसिबल वॉर था ना, नहीं जीतना चाहिए था हमें, बट ये जो कुछ खास एथोज हैं जो भारतीय सेना में फ्लो करती हैं, उसकी वजह से आ, भारतीय सेना विश्व की सबसे बेहतरीन सेनाओं में से एक है। योद्धा हमारे सर्वप्रथम योद्धा। यहाँ मैं एक मेंशन करना चाहूँगी, जब मैं Special Forces के जो ऑपरेटिव से इंटरव्यूज़ ले रही थी, तो जैसे एक दुनिया में वो बना रखा है कि नेवी सील्स बेस्ट हैं, सैस बेस्ट है, बिकॉज उन पे सॉफ्ट पावर में काफ़ी आ गई ना, काफ़ी मूवीज़ आ गई हैं कि नेवी सील ये कारनामे कर रहे हैं उनका। कई Special Forces ऑपरेटिव मुझे मेंशन कर रहे थे कि मैम वो आते हैं तो उनका तो पेट ही खराब हो जाता है यहाँ पे इंडिया में, हमारे साथ एक्सरसाइजेस उनकी रेगुलर होती रहती है Special Forces वालों के साथ, उनका तो पेट खराब हो जाता है, उनका तो पानी नहीं सूट करता है। ऑफकोर्स जितने खतरनाक टेरेन में, सियाचिन वर्ल्ड का हाईएस्ट बैटल फील्ड है, हमारे जंगल है, नॉर्थ ईस्ट के जंगल ले लीजिए या आप कश्मीरी जंगल इधर के ले लीजिए, इससे ज़्यादा डिफिकल्ट कंडीशंस उनके पास नहीं होती, तो हमारे ज़्यादा रोबस्ट हैं। तो ये ये सब कमरेडरी के बेसिस पर ही आप एक जो सैनिक है रोज़ का दिन निकालता है।
हम्म।
operation randori behak इस एथो का साक्षात उदाहरण है। साथी के लिए जान देना क्या होता है, कृष्ण सुदामा की हम बात करते हैं ना, जेंजी को मैं ये कहानी देना चाहती हूँ कि जो दोस्ती क्या होती है, साथी के लिए जान देना क्या होता है, आप operation randori behak से सीखिए। आ, हम हम अभी देखिए, अगर अभी यहाँ गोलीबारी हो जाए, आप सपोज करिए एक सिचुएशन करिए कि यहाँ गोलीबारी हो जाए, आपका बहुत ही बेस्ट फ्रेंड भी है और आपको पता है कि मैं उसको बचाने जाऊंगा तो मेरी जान हंड्रेड परसेंट जाएगी, नहीं जा पाएंगे, हम नहीं जा पाएंगे, हमारे इंस्टिंक्ट हम नहीं जा पाएंगे, क्योंकि जान से ज़्यादा कीमती किसी इंसान के लिए कुछ नहीं होता, ये जाहिर सी बात है।
फ्रेटर्निटी, नेचुरल इंस्टिंक्ट खुद को सेव करने का ही आता है।
बट ये कैसे जुनूनी सैनिक हैं जिनके लिए जान बाद में है, उनका दोस्त पहले है, उनका साथी पहले है। किस्मत का बहुत बड़ा एग्जाम्पल है ये रंगदोरी बाइक, बिकॉज हुआ क्या था उस ऑपरेशन में, वो जब रिज जो थी वो जैसे टूट गई थी, वो जो स्पर टूट गया था, तो जो दो बंदे थे जो गिरे थे वो ठीक टेरेस के सामने ही गिरे थे, बोल्ड।
अच्छा, जहाँ वो खड़े थे वो बर्फ ढही और वो खाई में गिरे हैं।
हाँ, वो ऑपरेशन ऑलमोस्ट खत्म होने वाला था, रात में उन्होंने कंफर्टेबल एम्बुश लगा लगा दिया था। किस्मत भी बहुत बड़ी चीज़ होती है ना, तो ऐसे तो कितने ऑपरेशंस होते रहते हैं, हमें पता भी नहीं चलता है। एक तो देखिए कि कोविड के समय ये बंदे, कोविड तब नया नया आया था, लोगों में बड़ा डर था, हम घरों में छुपे थे, तब भी हमारे सैनिक इस देश को अपनी सेवाएं दे रहे थे।
हम्म, अप्रैल 2020।
वो ये नहीं कह रहे थे कि हम नहीं जाएंगे ऑपरेशन में क्योंकि कोविड है, बट गए। और आ, बहुत ही कम, वो पूरा ऑपरेशन मैंने मेंशन करा है उसमें कि कैसे तीन चार दिन से ऑपरेशन अलग अलग यूनिट्स इन्वॉल्व थी, और बहुत ही कंफर्टेबल जो सूबेदार संजीव कुमार है, कीर्ति चक्रा से नवाजा गया है, मुझे लगता है बिलासपुर के रहने वाले हैं शायद। कीर्ति चक्रा इस देश का second highest peace time gallantry award है, आ, बहुत ही बड़ा सम्मान है, बिरले होता है, हर एक यूनिट में एक दो तीन ऐसे करके आपको मिल जाएंगे। फोर पैरा में भी आ, तीन तीन ही है जहाँ तक मुझे जानकारी है।
तो उसमें से एक संजीव, सूबेदार संजीव कुमार है, तो उनकी लीडरशिप में ये ऑपरेशन हो रहा था। बहुत ही बहुत वेटरन योद्धा, मतलब कितने एम्बुश लगा दिए, बट किस्मत बहुत बड़ी चीज़ होती है, जिसको जैसे जाना है वैसे जाएगा। तो उन्होंने बड़ा कंफर्टेबल एम्बुश लगा दिया था और बस सुबह का इंतज़ार था, उनको पता था कि नाले के आसपास होने चाहिए और वो बहुत ही कंफर्टेबली ख़त्म हो जाता। बट किस्मत है, जिस स्पर पे एक स्क्वाड थी वो स्पर टूट जाती है क्योंकि वो बर्फ़ थी और वो टूट जाती है और वो गिरते भी हैं तो टेररिस्ट के सामने गिरते हैं। एक बोल्डर के पीछे बहुत बड़े बड़े बोल्डर्स थे उस एरिया में, वहाँ गिरते हैं। अगर वो ऐसे ही गिरते, टेररिस्ट नहीं होते, वो कहीं भी हो सकते थे, तो भी उनकी जान बचाई जा सकती थी, बट वो गिरते भी टेररिस्ट के सामने गिरते हैं, गोलीबारी शुरू हो जाती है। अब यहाँ देखिए कैजुअलिटी से दो हो सकती थी, बट जो मुझे इंटरव्यू दे रहे थे वो कह रहे थे कि मैम हमारा सीना कलेजा जो होता है हमारा बड़ा स्ट्रांग होता है, बट इतना स्ट्रांग नहीं होता है कि अपने साथी को मरने के लिए छोड़ दें। सूबेदार संजीव कुमार के पास चॉइस थी, वो रुक सकते थे, उनको पता बचा सकते थे, उनको टैक्टिकली पता था कि ये सुसाइड है अगर मैं वहाँ जाऊँगा तो, बट जान की परवाह नहीं करते, उनका भी परिवार है, उनके भी बच्चे हैं, मैं मिली उनकी वाइफ से, वो वहाँ जाते हैं और उस गोलीबारी में अपने दोस्तों को खींचने की कोशिश करते हैं, फिर उनके पीछे उनका पूरा स्क्वाड आ जाता है, किसी ने छोड़ा नहीं, कोई छोड़ के भागा नहीं है, सबको पता है कि टैक्टिकली बहुत ही डिसएडवांटेज वाली सिचुएशन है, बट सबके दिमाग में वो जो जद्दोजहद है ना अपने साथी को बचाने की, बहुत ही खूबसूरती से लिखी गई है, कैसे निकाल के लाना है।
अपने आप को बचा सकते हैं। कि कैसे भी करके निकाल के लाना है।
उस गोलीबारी चल रही है, गोली आ रही है उधर से, रॉकेट लॉन्चर भी चला रहे हैं और बहुत सारे तरह तरह के वेपन्स हैं इसमें, आ, वो कुछ फीट की दूरी है और वो जो जद्दोजहद है पांचों के दिमाग में एक दूसरे को बचाने की, बहुत ही खूबसूरती से लिखी हुई किताब है ये, क्योंकि मुझे बताया बहुत अच्छे से है।
और महज कुछ फीट की दूरी है,
सो, ये चीज़ें ना readers को पुश कर रही है रोने के लिए कि मतलब वो ये नहीं सोच रहे कि मेरी जान बच जाए या हम छोड़ के भाग जाएं, वो ये सोच रहे हैं कि मेरे साथी को हम कैसे बचा लें, और इस कोशिश में वो पांचों चले जाते हैं। पांच इंडियन आर्मी में बहुत बड़ा कैजुअलिटी रेट माना जाता है because बहुत ही ट्रेंड और प्रोफेशनल आर्मी है। लाइक दूसरे फोर्सेज में हम सुन लेते हैं कि वे सत्तर चले गए या कई तरह के एग्जाम्पल्स आते हैं हमारे पास, लेकिन भारतीय सेना जैसे कारगिल भी एक युद्ध था, उसमें 500 प्लस कुछ कैजुअलिटीज़ थी। तो भारतीय सेना अपने मेन को लेके काफ़ी मतलब एक एक बंदा बहुत ही मेहनत से तैयार किया जाता है।
तैयार कर, समझ रहा हूँ।
तो ये बहुत पाँच is a very big casualty rate, मतलब बहुत ही मोरल डाउन करने वाली घटना है। जैसे वही फोर के जो बंदे हमें मुझे कह रहे थे, जो ऑफिसर्स वगैरह बता रहे थे मुझे कि मैम हम उस ऑपरेशन से पहले हमको लगता, हम कहते थे मजाक में हम कहते थे कि फोर पैरा के बंदों को ना गोली नहीं छूती है, उसके बाद हमारा मिथ टूट गया। तो बट किस्मत की बात थी। तो ये जद्दोजहद ना, ये कमरेडरी जो है, भाईचारा जो है, बहुत ही बहुत ही खूबसूरत कहानी है, उसको दिखाती है operation randori behak. और readers वही कह रहे हैं कि हमारे आंसू नहीं रुक रहे हैं।
हाँ, ये कहानी हम सबके लिए आखिरी में चलते चलते, चूँकि Para Special Forces के बारे में एक तो कोवर्ट ऑपरेशन में बहुत ज़्यादा रहते हैं, जैसे हमने एक कहानी का आश्रय जाना भी, तो ये किताब लिखना कैसा था, इन्फॉर्मेशन कैसे मिल पाई, क्या लिखना है, कैसे लिखना है, किस तरीके से लिखना है, ये एक्सेस कैसे मिल पाए, इस सब के बारे में थोड़ा हमारे दर्शकों को बताएं। तैयार कैसे हुई ये किताब?
तैयार देखिए, पहले तो लिखने के पीछे हर हर आर्टिस्ट को, राइटर को एक प्रेरणा चाहिए होती है, है ना। रॉकस्टार मूवी देखी होगी ना, जब तक दिल पे चोट नहीं लगती है आप कुछ भी क्रिएटिव और बहुत बड़ा नहीं कर पाते। बहुत ही बड़े स्केल की किताब है, मैं काफ़ी बड़े स्केल्स की किताबें लिखती हूँ, जैसे फोर्स बिहाइंड द फोर्सेस भी है, वो वेब सीरीज़ में जा रही है और बहुत बड़े स्केल की वो भी अगेन किताब थी। वॉर विडोज पे बिल्कुल कस्टमाइज क्यूरेटेड किताब लिखती हूँ मैं। जैसे मुझे आप कहेंगे कि आप आईआईटी पे लिख दो, आईआईएम पे लिख दो, मुझे मुश्किल होगी, मैं नहीं जानती उस दुनिया के बारे में, पर मैं इसी दुनिया के बारे में से बिलोंग करती हूँ, तो मेरे लिए बहुत आसान होती हैं चीज़ें। मुझे समझ है उन इमोशंस की, उन एथोस की जो यहाँ बहती हैं। तभी ये कहानियाँ बहुत ही पावरफुल कहानियाँ आ पाती हैं। तो हुआ क्या था कि मैंने एक पहले तो फोर्स बिहाइंड द फोर्सेस लिखी थी, तभी उसके बाद ही ये शुरू करी थी। तो वो बहुत ही इंटेंस कहानियाँ हैं, and at the end of the the day they are stories of losses. So मैं काफ़ी डिप्रेस थी। कहानियाँ टेक्स टोल ऑन यू ना, आप इन लोगों के साथ साल साल दो दो साल बिताते हो, इनके सुख दुख के भागी बनते हो, उनका उनका सुख, उनका प्यार, उनकी ज़िंदगी की खुशियाँ महसूस करते हो और फिर उस गम को महसूस करते हो। It takes toll on your heart, it's not an easy job, क्योंकि ये पावर, ये दर्द पन्नों पे ना उस लेखक के दिल से आ रही है। सो, मैं बहुत डिप्रेस हो गई थी, मुझे नाइटमेयर्स भी आ रहे थे, जैसे तृप्ति की कहानी वगैरह कर रही थी, major Shashidharan Nair IED blast में गए थे, तो I got depress. तो पहले तो मेरा रीज़न था कि मैं I wanted to, और एक लेखक को ना लोहे को लोहा काटता है, तो लेखक को दूसरी कहानियाँ चाहिए उस गम से। तो मेरे दिमाग में समहाउ आया कि मुझे Special Forces पे कहानी लिखनी चाहिए। उसके अलावा मैंने मिलिट्री रिलेशनशिप्स पे, फैमिलीज़ पे लिखी हैं किताबें। तो एज अ लेखक मुझे ये भी लगता है कि आपको अपने कंफर्ट जोन से बाहर आना चाहिए। आपकी लेखनी की तारीफ तभी है जब आप सब कुछ लिख सकें। मतलब एक फिक्स स्टाइल ऑफ राइटिंग से मैं नहीं जुड़ना चाहती हूँ, मैं सब कुछ लेके आना चाहती हूँ तो अपने पैटर्न को एक नया चैलेंज, एक नया चैलेंज, because Special Forces बिल्कुल बहुत ही मैनली, एड्रेनलिन से भरा हुआ ये ये स्टोरी पैक है।
अपने ही पैटर्न्स को तोड़ सकें,
सो, ये ये लिखना again was a challenge of another level. तो ये दो चीज़ों ने मुझे इंसाइट किया लिखने के लिए। बट ये तो कर लिया मैंने, बट डिफ़िकल्ट बहुत था, क्योंकि जब आप Special Forces हैं और आपकी कोवर्ट फोर्सेस हैं उनके बारे में आप लिख रहे हो तो परमिशंस के बहुत इश्यूज हो जाते हैं, बिकॉज आप बिना इंडियन आर्मी की परमिशन के और उनके बिना सहमति के आप ये किताबें नहीं लिख सकते हो। अगेन फिर इन यूनिट्स की सहमति होना, और उसके बाद सारे अब मैं परमिशन और क्लियरेंस के प्रोसेस पे ही बात करूँगी तो साल भर लग जाएगा। मैंने मेंशन किया है कि ये स्पेशल ऑपरेशन के बराबर था मैंने ऑथर्स नोट में, तो उनको एक तरफ मैं रख देती हूँ कि भाई जो भी क्लियरेंसेस के लिए मुझे परेशानी हुई या जो भी जितने डॉक्यूमेंट्स प्रोसेस किए, और एक डिस्कशंस भी होता है क्या लिखना है, कैसे लिखना है। कई बार इंडियन आर्मी कई चीज़ें हटा दी गई इस किताब में से, या मुझे कहा गया कि इसको हटा दो, इसको नहीं लिखो, तो कहानी का फ्लो बहुत डिस्टर्ब हो जाता है, दिक्कत होती है लिखने में।
किस तरीके से जाएगा वो।
But you do it, you know, बहुत ही रिस्पॉन्सिबली लिखना होता है आपको कि क्या लिखना है, कैसे लिखना है, हमारे सैनिकों के बारे में, नेशनल सिक्योरिटी से जुड़ी चीज़ें हैं, तो बहुत ही सेंसिबल और रिस्पॉन्सिबल होकर लिखना पड़ता है। हम मुझे जैसे आठ साल में वेटरन ऑथर हूँ, फ्रेटर्निटी से बिलोंग करती हूँ, तो वो एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी और ट्रस्ट भी रहता है फौज में कि नहीं ठीक है अच्छी सी कहानी लिख लेगी ये। तो वो इनको एक तरफ किया। अब दूसरा जो पोर्शन शुरू होता है to approach these units, you know, अब वहाँ से भी परमिशंस चाहिए आपको उन यूनिट्स में पहुँचना, उन ऑपरेटिव्स, क्योंकि 200 से ज़्यादा ऑपरेटिव्स से मैंने बातें करी हैं, तो उन ऑपरेटिव्स को पहले पकड़ना, बिकॉज हमको समझना है कि ये कंटेम्प्रेरी स्टोरीज हैं, रंगदोरी बाइक बीस बीस की ऑपरेशंस हैं ये सारे, तो ये सारे सर्विंग पर्सनल्स हैं बेसिकली, ये नहीं कि 62 की है तो मतलब वेटरन है तो मैं आराम से बात कर सकूँ। अब ये क्या होता था, कभी एम्बुश में बैठे रहते थे या कोई फॉरेन में पोस्टिंग है किसी की या कोई सियाचिन में डिप्लॉयड है, तो इनके जो दोस्त हैं, जैसे captain tushar mahajan के दोस्त हैं या जो बाकी दोस्त हैं अलग अलग जगहों पे हैं, जो छः छः कहानियाँ अलग अलग यूनिट से कर रखी हैं मैंने। सो, अब इनको ट्रेस करना और उनके पास टाइम होना, बिकॉज मैंने चार चार घंटे भी बैठ करके उन ऑपरेटर्स से बात करी है। सो, उनके पास टाइम होना आ, और उनको पकड़ना, बैठना बिठाना, बहुत ही टाइम सिंक करना चाहिए।
और टाइम सिंक करना चाहिए।
और तभी मतलब साल दो साल लग गए, तो बहुत ही डिफिकल्ट प्रोसेस था। वही होता था कभी रात के जैसे दो बजे मुझे कॉल आ जाते थे, क्योंकि वो एम्बुश करके आए, उनके दिमाग में कुछ और ही चल रहा है, वो अलग ही साइक में, तो उनको ये कि भाई मैम ने बोला था बात करने के लिए इसके बारे में।
कि हाँ मैम फ्री हैं, बात कर लेते हैं, चलिए।
हाँ, अब रात के दो बजे मेरा दिमाग भी प्रोसेस करना चाहिए ना, तो मैं बिल्कुल ऐसे हाँ अच्छा <laughs> सो ये भी होता था। Brigadier saurabh singh shekhawat है, सर्विंग सोल्जर, तो वो भी बहुत बिजी हैं। अब उनको पकड़ना, उनसे बातें करना, उनके परिवार से मिलना, तो सबका बहुत ही डिफिकल्ट प्रोसेस था। बट ये प्रोसेस इतना एंटरटेनिंग भी था, क्योंकि मैं बता रही हूँ कि मैं I change as a person. पहले तो हर हर Para Special Forces यूनिट का जो नेचर होता है, टेम्परामेंट होता है, दूसरी से बहुत अलग होता है। जैसे एक यूनिट में गई, मैं नाम नहीं लूँगी, तो बहुत ही टशनी बंदे, बिल्कुल नॉन यूनिफॉर्म में घूम रहे हैं मैसेज में बिल्कुल। जैसे मैं Brigadier saurabh singh shekhawat से जब मिली थी तो वहाँ गई तो मेरे पास पूरा एक प्रोटोकॉल की लिस्ट आई थी कि आपको यहाँ साड़ियाँ पहननी है, ट्रूप्स इंटरेक्शन है, फॉर्मल लंचेस थे। दूसरी में गई तो मैं बहुत ही कॉन्शियस होकर गई थी, बट वहाँ मैंने देखा कि बिल्कुल कैजुअली बियर की बॉटल लेके सीओ भी घूम रहे हैं कि अरे मैम आप चिल करो। मैंने कहा अच्छा चिल ठीक है। सो, वहाँ हंस रहे बंदे, बोल रहे हैं। दूसरे में गए तो they are very gentleman, very chivalrous forces and सारी की सारी लीथल फोर्सेस हैं। सो, ये ये जो एक्सपीरियंस था just to meet this operatives and they are all very gorgeous, deadly looking, fitness इनकी टॉप पे होती है। Uh, ऐसे लोगों से मिलना, इनसे बातें करना, इनके अलग-अलग अनुभवों को जानना, it was a moment of a lifetime for me and great great honour. So बहुत ही बहुत ही थ्रिलिंग एक्सपीरियंस था जी।
थ्रिलिंग एक्सपीरियंस, ये शब्द हम सब की स्मृतियों में कई बार आएगा, इस किताब को पढ़ते हुए, इस बातचीत को सुनते हुए और गाहे बगाहे अखबारों की कतरनों में उन नौजवानों की कहानियों को समझते हुए।
हम्म।
Kitabwala में किताबों का क्रम यूं ही चलता रहेगा। ये बातचीत आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। फिर से एक बार बता देता हूँ, Balidan किताब का टाइटल है, हार्पर कॉलिन्स से छपी है, तीन सौ रुपये इसकी कीमत है। इन कहानियों से गुजरते हुए आप खुद को थोड़ा और गर्वीला और आंखों को थोड़ा नम भी पाएंगे। किताबों का एक क्रम यूं ही चलता रहेगा। देखते रहिए The Lallantop.